तो हेलो दोस्तों, हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज हम आपको बता देते हैं कि CUET का फॉर्म आ चुका है पीजी के लिए, तो आप आप लोग यहाँ से भी बीएड का अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, देखिए registration for CUET PG 2022 is live now. तो जितने भी एस्पेरेंट थे कि बीएड करना था, है ना, तो बीएड आपको पता होगा कि बहुत सारे ने अप्लाई कर दिया है झारखंड के लिए, या फिर जो भी स्टेट का है वो तो अप्लाई आपने किया ही है। साथ में बहुत कोई CUET का वेट कर रहे थे कि सेंट्रल का भी करना है, ठीक है, स्टेट के साथ साथ सेंट्रल का भी करना है, क्योंकि बहुत सारे वो स्टेट में अपेयरिंग वाले नहीं भी अप्लाई कर पा रहे थे, तो CUET का करना है, ठीक है, ये आप लोग करना चाह रहे थे, ठीक है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि ये फॉर्म आपका आ गया है, तो इसमें अप्लाई कर दीजिए। कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ आपको दे रही हैं बीएड का मौका, दो साल का है, ठीक है, तो आप लोग कर लें, फ़ी बहुत ही कम रहेगा और स्कॉलरशिप भी मिल जाएगा, ठीक है। तो ये एक आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है और इसके प्रिपरेशन में जुड़ जाइए। आप लोग का फॉर्म शायद कुछ जून तक गया है, पंद्रह या सोलह जून तक, एक बार कंफर्म कर लीजिएगा। तो अभी एक महीना का टाइम है फॉर्म में, ठीक है। तो एक बार फिर से मैं इस पर अपडेट दूंगा। तो फिलहाल आप खुद से रिसर्च कर सकते हैं इसके ऊपर और रिसर्च करके फॉर्म भर सकते हैं कि कौन-कौन से यूनिवर्सिटीज़ में आप बीएड कर सकते हो। जैसे कि एक झारखंड का सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ झारखंड है, जो कि बहुत ही बेस्ट है, रांची में है सिचुएटेड। तो ये भी बहुत ही बेस्ट है, जो कि सबसे अच्छा कॉलेज मैं मानता हूँ झारखंड का बीएड के लिए है। तो आप इसको ज़रूर एज ऑप्शन देख सकते हैं कि झारखंड में अगर मिल जाता है तो ये बहुत ही अच्छा कॉलेज है। तो अप्लाई आप लोग ज़रूर कीजिएगा, ठीक है, ज़रूर कीजिएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ। और अपेयरिंग वाले बहुत सारे पूछ रहे थे मुझे कि कहाँ से करूँ भैया, कहाँ से करूँ, अपेयरिंग हूँ मैं और कहाँ से बीएड कर लूँ जो अच्छा रहेगा। देखिए यही एक ऑप्शन है, आपको फिर से मैं बता दे रहा हूँ कि ये एक अच्छा ऑप्शन है, आपका ईयर भी गैप में नहीं जाएगा और आपको डिग्री भी मिल जाएगी। तो आप CUET की तरफ जा सकते हो, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है और बहुत ही अच्छा आपका एक यहाँ से रुतबा भी बनेगा कि अच्छे यूनिवर्सिटी से आपने बीएड किया है, तो आप ज़रूर जाएँ इसके लिए। कुछ और यूनिवर्सिटी जुटे कौन कौन सी एक बार मैं देखा नहीं हूँ, लेकिन हाँ ये फॉर्म आ गया है तो आप लोग देख लें और अप्लाई जरूर कर दें। अब रही कि प्रिपरेशन कैसे करना है, सिलेबस क्या होगा, एंट्रेंस होने वाला है, आपको पता होगा CUET का। तो देखिए जो आपका स्टेट वाला में आपको पता होगा कि अभी स्टेट वाला में मैंने आपको बता दिया था बुक्स, तो आप लोगों ने उसे बहुत सारे बच्चों ने उसे खरीद भी लिया है और प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर दिया, तो उनका लगभग सिलेबस एक जैसा है। इसलिए मैं कहता हूँ कि एग्जाम की प्रिपरेशन जरूर करो। स्टेट वाले जो कर रहे हैं उनको बहुत ही फायदा होने वाला है। ये तीन बुक्स फिर से मैं दे दूंगा झारखंड वाले जो बच्चे जो कर रहे हैं तैयारी, है ना, तो आप लोग जरूर देख लीजिएगा। तो झारखंड का जितना भी मैंने आपको दिया था वही इसका सिलेबस है। आपको यहाँ पे टीचिंग एप्टीट्यूड आएगा एग्जाम में, टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड, और एक आएगा आपका टीचिंग टीचिंग एप्टीट्यूड हो गया है कि यहाँ पे टीचिंग एप्टीट्यूड, और एक आएगा इंग्लिश, ठीक है, लैंग्वेज में। ये दोनों कंफर्म है। तो इंग्लिश के लिए आप तो वही बुक फॉलो कर सकते हैं क्योंकि उसमें भी इंग्लिश है, और साथ में एक और अलग से बुक जरूर ले लीजिए आप लोग इंग्लिश का, जो कि रेन एंड मार्टिन का है, जो जिसका लिंक मैंने वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। दो बुक आपको रखना इंपॉर्टेंट है। वो तीन बुक जो मैंने आपको बताया था झारखंड का, चलिए एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, आप लोग वो तीन बुक देख लीजिएगा। उसके साथ ही एक और रेन एंड मार्टिन का मैंने लिंक दे दिया नीचे, तो आप वो बुक जरूर ले लीजिए, ठीक है। आपको वो तीनों में से एक बुक लेना है, और हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए सबको मैंने अलग कर दिया, ध्यान से आप देख लीजिए बुक का लिंक, ठीक है।
तीनों को मैंने अलग कर दिया है। तीनों बुक में से कोई एक ले सकते हैं जो भी आपको मन है, और एक साथ में इंग्लिश का जो अलग से मैंने बोला वो ज़रूर ले लीजिए, आगे जाके भी एग्जामिनेशन में फ़ायदा होगा, क्योंकि आपको पता होगा कि अब लैंग्वेज पेपर आपका मस्ट कर दिया गया है, ठीक है। तो वो इंग्लिश का जो आप ले सकते हैं इंग्लिश के लिए, ठीक है। तो जो भी मुझे अपडेट देना था वो मैंने दे दिया है, और भी इस पर फर्दर अपडेट आता है तो मैं दे दूँगा। तो चलिए एक बार बुक के बारे में बता देता हूँ। तो देखिए फर्स्ट प्रायोरिटी में जो मैंने बताया था हिंदी मीडियम वालों के लिए, आप लोग को याद नहीं हुआ तो फिर देख लीजिए, झारखंड बीएड संयुक्त प्रवेश परीक्षा 2021, इसमें कोई टेंशन नहीं, 2021 हो या 2022 लिखा हुआ हो, कोई चिंता की बात नहीं है, आप ले सकते हो, इसके लिए जा सकते हो, क्योंकि दोनों का सिलेबस पूरा सेम है, कोई तरह का चेंज नहीं हुआ है। तो आप इसको ज़रूर खरीदिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ, झारखंड के लिए बीएड के लिए ये बेस्ट बुक है, ठीक है। तो देख लीजिए इसका कंटेंट किस तरह से रहता है। हिंदी का यहाँ पे लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं, पूरे अच्छे से बनाया हुआ है। देखिए सेक्शन बी में इंग्लिश भी लिखा हुआ है, देखिए यहाँ पे अगर आप चाहो तो इंग्लिश भी लिखा हुआ है सेक्शन बी में। तो तैयारी हो जाएगी लेकिन उतने अच्छे से नहीं होगी, इसके लिए आपको रेन एंड मार्टिन का बुक लेना पड़ेगा, क्योंकि ये CUET का एग्जाम है तो अच्छा तरह का इंग्लिश पूछा जाएगा और आपका आगे जाके एग्जाम में भी फायदा होगा, क्योंकि इंग्लिश आपका सब्जेक्ट जुड़ने जा रहा है। तो आप लोग जरूर ले लीजिए वो ग्रामर बुक, मैं फिर से बोल रहा हूँ जिन्होंने जिनके पास नहीं है। और ये देखिए तार्किक योग्यता मतलब रीजनिंग भी आपका इसमें रहेगा। तो देख लीजिए इस तरह का आपका ये फर्स्ट बुक है, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर आपको फर्स्ट प्रायोरिटी रखना है हिंदी मीडियम वालों के लिए। अब चलिए दूसरे बुक के बारे में बता देता हूँ। दूसरा बुक मैंने हिंदी मीडियम वाले के लिए चक्षु बताया था, आप इसको भी ले सकते हैं। झारखंड बीएड का ये एग्जाम है 2022 का है, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको ले सकते हैं, ठीक है। इसमें भी देखिए सारे चीज़ें टॉपिक दी हुई हैं, जो जो टॉपिक मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये अभी आप इसके लिए भी जा सकते हो। अब हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम वाले के लिए भी बता देता हूँ, और हिंदी मीडियम वालों के लिए जिसका दोनों आता है मीडियम, जाकि क्योंकि इंग्लिश मीडियम वालों को भी दिक्कत होता है, तो चलिए उसके लिए भी बुक बता देता हूँ। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए देखिए अरिहंत का ये आता है Jharkhand BEd entrance competitive examination जो भी है। तो देखिए यहाँ पे 2020 का जो लिखा हुआ उस आपको मैं फिर से बोल रहा हूँ कि ये जो 2020 लिखा हुआ उससे आपको डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपका सिलेबस चेंज नहीं हुआ। आप देख सकते हो English language, teaching aptitude, reasoning ability, Hindi और इंग्लिश में कोई एक लैंग्वेज चुनना है, वही आपका यहाँ पे रहने वाला है। फिर से मैं बोल दे रहा हूँ कि CUET के एग्जाम में आपका जो होगा वहाँ पे इंग्लिश आपका अच्छा रहेगा, ठीक है, आप चुन सकते हो इंग्लिश। तो आप लोग हिंदी या इंग्लिश में से कोई एक लैंग्वेज जरूर चुनना होगा, CUET में भी चुनना होगा। तो आप लोग वहाँ से एक बार देख लें कि कौन सा आपको लैंग्वेज पेपर लेना है। अगर इंग्लिश आप ले रहे हो तो आप एक बार इंग्लिश का जो बुक है मैंने बता दिया, वो आपको नीचे लिंक मिल जाएगा वीडियो के नीचे, आप वो ज़रूर ले लें। और हिंदी का भी डाल दूंगा, अगर आप हिंदी लेते हैं भाषा में तो हिंदी में भी डाल दूंगा, वो भी बुक आप लोग जाके बाई कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पर हिंदी पर अच्छे प्रश्न ग्रामर के पूछे जाएंगे, ठीक है। और लास्ट वाला मैं हिंदी मीडियम का, इसी का एक हिंदी मीडियम भी आता है अरिहंत का, वो भी आप हिंदी मीडियम वाले ले सकते हैं। चलिए दिखा देता हूँ। देखिए हिंदी मीडियम वालों के लिए ये भी बुक है, तो आप हिंदी मीडियम वाले इसको भी ले सकते हैं, ठीक है। तो आप ज़रूर ले सकते हैं, देख लीजिए। और मैं फिर से मैं बोल दे रहा हूँ कि हिंदी मीडियम वालों के लिए तीन बुक है, लेकिन इंग्लिश मीडियम वालों के लिए सिर्फ अभी एक ही है, तो आप वो ज़रूर ले लीजिए। और जो मैंने ग्रामर का बुक हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम के लिए जो बताया वो भी आप ज़रूर खरीद लें। और सभी का आपको लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। जिनको भी इच्छा है कि तैयारी करनी है, प्रिपरेशन करनी है और बुक की ज़रूरत है, वो सभी इनको ले सकते हैं, ठीक है। तो और भी इस पर फर्दर अपडेट आएगा तो मैं बता दूंगा CUET पर। तो आप लोग फिलहाल अपना तैयारी में जोर पकड़े रहिए, ठीक है। धन्यवाद आज के लिए।